कोर्स हो, फॉरेस्ट गार्ड का कोर्स हो, चाहे वो जेल प्रहरी का कोर्स हो, मध्य प्रदेश सब इंस्पेक्टर कोर्स हो और पुलिस का कोर्स हो या पीएससी का कोर्स हो, ये सभी को लेकर के आ चुका है chauhan academy आपके सामने। और अब इस बार एक सीट आपकी होगी पक्की। आप सभी के लिए ये कैसे एक्सेस होगा, कैसे मुमकिन होगा, शॉर्ट में ये सबसे पहले chauhan academy का एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे जाना है और प्ले स्टोर पर जाकर के उसको इंस्टॉल करना है, ओपन करना है, अपनी थोड़ी सी बेसिक जानकारी को भरना है। उसके बाद आप जाएंगे पेड कोर्स में और पेड कोर्स में देखेंगे आपको जो भी कोर्स चाहिए आप उसको बाय कर सकते हैं, चाहे वो व्यापम का कोर्स हो चाहे पीएससी कोर्स हो। तो एक सीट अगर पक्की करनी है तो chauhan academy के साथ जुड़ना है, क्योंकि मामला इज्जत का है। Thank you. नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत आप सबका chauhan academy प्लेटफॉर्म में। और फिर से एक बार एक बड़ी खबर, और खबर वही जो आज से दो दिन पहले मैंने एक चीज से कही थी। मैंने आप सबसे एक चीज बहुत अच्छे से बताया था कि ये यूपी बिहार साइड के कुछ ऐसे गैंग वार्स आते हैं, क्योंकि एमपी के लोगों के बस में बात नहीं है इस प्रकार का कुकर्म करना, क्योंकि एमपी के जो लोग होते हैं वो ज़्यादातर इस स्कैम में शामिल मुख्यकर्ता पर नहीं पाए जाते, ज़्यादातर यही देखा गया है। हाँ, एमपी में लोग पेपर जरूर खरीदते हैं, तो पेपर एमपी में अगर होता है तो उसका जो गिरोह होता है एक्टिव होता है, उत्तर प्रदेश, बिहार और तमाम राजस्थान आसपास के क्षेत्रों से आता है, कुछ गिरोह आता है। और वो क्यों आखिरकार आता है? आज जब एनएचएम की भर्ती का पेपर लीक हुआ, आपको पता है नेशनल जो हेल्थ मिशन के तहत जो स्टाफ नर्स की जो भर्ती की जा रही थी, आज पेपर था, इधर पेपर हो रहा था, उधर पेपर लीक था। पेपर लीक करने वाले होटल में ठहरे थे ग्वालियर के डबरा क्षेत्र में, जहां से पांच लोगों को गिरफ्तार किया गया। अब मामला एक चीज इस बात का आता है कि आखिरकार गुरुदेव ये इतना इस प्रकार से करते क्यों है, उसकी वजह बताता हूं। आप सबको पता होना चाहिए कि जैसे एमपी गवर्नमेंट है, ठीक है, तो एमपी गवर्नमेंट का जो जितना भी सेटअप है, जो भी पुलिस है, वो एमपी तक एक क्षेत्र में तौर कार्यरत होती है। आसानी से जो यूपी का व्यक्ति है, बिहार का व्यक्ति है, राजस्थान का व्यक्ति आसानी से यहां पर आकर के अपराध करके बाहर चला जाता है। जब अपराध करके बाहर चला जाता है तो आपको अच्छे से पता है कि ज्यादातर पुलिस का रवैया होता है कि जब तक बहुत बड़ा प्रेशर न हो तो एफआईआर लिखती नहीं है, और खासकर एफआईआर तभी कर पाती है जब बंदा कहाँ का एमपी के अंदर का हो। वैसे बता दूं आपको मैं कि पुलिस के पास एफआईआर उसके खिलाफ भी करने की ताकत है, अगर वो क्राइम करके भागा हो तो चाहे भले वो पाकिस्तान का हो, चाहे वो लंदन चला गया हो, चाहे वो अमेरिका चला गया हो, उसके खिलाफ भी एफआईआर की जा सकती है अगर पुलिस चाहे तो। लेकिन ज्यादातर मामले पुलिस नहीं करती कि उसको पता है कि उसको जाके फिर उसमें इन्वेस्टिगेशन करनी पड़ेगी। अक्सर देखते हैं आप पुलिस में लचर व्यवस्था इसी बात
साथियों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपके लिए एक किताब को सजेस्ट करना चाहूँगा जो है चक्षु प्रकाशन की, जिसमें समूह दो, उपसमूह चार और पटवारी परीक्षा के लिए पूरी स्टडी गाइड है। इसको पढ़ करके आप चक्षु प्रकाशन के ही पटवारी प्रैक्टिस सेट से अपनी प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। ये दोनों किताब आप मंगा सकते हैं। स्टडी गाइड से आप तैयारी कीजिए और पटवारी प्रैक्टिस सेट से अपनी तैयारी को जाँचिए और पटवारी की परीक्षा में अपनी एक सीट पक्की कर लीजिए।
इस किताब को आप Amazon और FLIPKART किसी से भी मंगा सकते हैं, जिसकी लिंक इस वीडियो के DESCRIPTION बॉक्स में दी गई है। ठीक है, धन्यवाद।
पाई जाती है कि आपकी एफआईआर नहीं लिखते हैं। ठीक, एक तरफ देखते हैं बड़े बड़े हीनियस क्राइम हो जाते हैं, पुलिस एफआईआर नहीं लिखती, और जब देखती है राजनीतिक प्रेशर देखती है तो छोटी छोटी चीज़ों पर एफआईआर लिख जाती है। उसने उसको गाली दे दी, उसने उसको कुछ कह दिया, उसने उसको कुछ कह दिया, तो एफआईआर लिख दी जाती। लेकिन जब मामला यहाँ तक मैंने देखा है, कुछ ऐसे मामले हैं लोग घर तक जला दिए गए हैं, लेकिन एफआईआर की जगह एनसीआर काटी गई है। सीहोर का मामला मैं किस दिन बताऊंगा आपको, खैर अभी आते हैं। चर्चा यहाँ पर इस चीज़ का है कि जो ये जो मामला हुआ है ये पूरा का पूरा क्या है, ये गिरोह किस प्रकार से काम क्यों कर रहा है, और अभी जो आपकी जो भर्ती है आबकारी, भगवान करे इस पे कष्ट ना आए, आबकारी और पटवारी पर इस पे कष्ट ना आए। और इस पे कष्ट ना आए उसका सबसे बड़ा तरीका है अपनी आंख और कान को खुला रखिए, क्योंकि पता नहीं ये जो स्कैम करने वाले हैं वो आपके आसपास और कहाँ हैं। और इसलिए मैं आप सबसे एक ही चीज़ कहता हूं कि जितने भी लोग हैं, जितने भी लोग आप, क्योंकि आपसे बड़ा कुछ नहीं है, आपसे बड़ा नेटवर्क कुछ नहीं है, आपको पता होना चाहिए, क्योंकि आपसे ही संपर्क करते हैं गिरोह, आपसे ही संपर्क करके संपर्क साधते हैं, फिर पेपर बढ़ता है पाँच पाँच लाख, दस दस लाख में, बीस बीस लाख में। शुरुआत में पेपर लिया जाता है दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख का, और फिर उस चार लोगों को और पेपर बांटा जाता है, फिर और चार लोगों के पेपर तक। अपनी आंख कान खुली रखें, कहीं भी दिक्कत हो, कहीं भी आपको थोड़ा सा भी लगे, पुलिस के पास जाइए। पुलिस ना सुने तो दिनेश सिंह चौहान का नंबर तो आपके पास है ही। पुलिस नहीं सुनेगा दिनेश सिंह चौहान सुनेगा, दिनेश सिंह चौहान सुनेगा मतलब चलता फिरता सिस्टम सुन रहा है, का मतलब अगर मैं सुन रहा हूं मतलब कोर्ट सुनेगा उसको। और उसके लिए मैं अकेला नहीं लड़ सकता, उसके लिए आपको समर्थन करना पड़ेगा, सपोर्ट करना पड़ेगा कि सर ऐसा ऐसा चीज़ हो, तभी हम उसमें आगे बढ़ते। लेकिन वो बहुत सही समय से। तो अगर हम चर्चा करें इसमें तो खास चीज़ है इसमें जो पेपर स्कैम की जो बात कर रहा हूं मैं, आप लोग बस इतना दिमाग रखेंगे कि पेपर स्कैम करने वाला व्यक्ति आपको अप्रोच खुद करेगा, चाहे फ़ोन के माध्यम से करे, चाहे किसी के माध्यम से पर करे, पर करेगा ज़रूर। क्योंकि आने वाले समय में जो आबकारी पटवारी, जेल एसआई की बात, जेल डिप्टी जेल की बात करें, फॉरेस्ट गार्ड की बात करते हैं, एसआई की बात करते हैं, कांस्टेबल की बात करते हैं, तो गिरोह पूरी तरह से एक्टिव होगा। और ये गिरोह की सबसे बड़ी बात है चीज़ें। और ये जो नर्सिंग वाले में बहुत बच्चे परेशान, इसलिए बहुत ज़्यादा बच्चे परेशान हैं क्योंकि इन लोगों ने बेचारों ने पेपर दे दिया है, और पेपर देते ही जैसे पेपर दिया उसके बाद एनएचएम डिपार्टमेंट ने क्या किया, पेपर लीक होने की जो है पुष्टि की और उन्होंने पेपर को कैंसिल कर दिया। तकलीफ यहाँ पर उस बच्चे की है जो बच्चा Exam दे रहा था, उसके साथ क्या करे बेचारा, वो क्या करे, कहाँ जाए, किसको सुनाए। लेकिन बहरहाल थोड़ी सी राहत बड़ी खबर यह है कि मध्य प्रदेश में पांच लोग गिरफ्तार किया गया है। तो गिरफ्तार करने से क्या होगा? ज़्यादा कुछ नहीं होगा, बहुत जल्दी वो छूट जाएंगे। क्यों छूट जाएंगे? क्योंकि मध्य प्रदेश में जो इसको लेकर के नियम है वो नियम कायदे कानून अच्छे नहीं है। अगर हम बात करें कायदे कानूनों की तो कायदे कानून एमपी में अच्छे नहीं है, इसीलिए एमपी जो है वो सबसे ज़्यादा संवेदनशील इलाका माना जाता है और सबसे सुभेद्य माना जाता है किसको, स्कैम करने वालों को। हमारी गुजारिश है सरकार से कि कम से कम इनको 10 वर्ष तक की सज़ा होनी चाहिए, कम से कम 10 वर्ष सज़ा, और कम से कम 5-5 करोड़ का कम से कम इन पर जुर्माना लगना चाहिए, और साथ साथ में कंपनी जब इसमें संलिप्तता पाई जाती है उसका जीवन भर के लिए उसको बैन कर देना चाहिए। जब तक अच्छे से कानून नहीं इम्प्लाई होगा तब तक इस प्रकार की लचर व्यवस्थाएं बनती रहेंगी। इसके अलावा जो विद्यार्थी इसमें पाया जाए पैसा देते हुए, क्योंकि मुझे पता है ताली दोनों हाथ से बजती है, स्टूडेंट अगर स्टूडेंट अगर पैसे ना दे, पैसे ना दे तो बताइए स्कैमर, स्कैम करने वाला क्या इसको पेपर देगा? नहीं। तो स्टूडेंट बेचारा नहीं है, सबसे बड़ा फ्रॉड ये है। इसलिए फ्रॉड है क्योंकि ये पैसे देता है किसको? स्कैम करने वाले को। अर्थात स्कैम करने वाला लाखों करोड़ों में इसलिए खेलता है क्योंकि लाखों करोड़ रुपए देने वाला होता है स्टूडेंट। तो अपने आसपास ऐसे चीज़ों से दिमाग पर रखने का प्रयास करें कि ऐसे स्टूडेंट ये बहुत बड़े अपराधी होते हैं, और अगर एक बार सिस्टम में गए तो पूरे के पूरे सिस्टम को बर्बाद करते हैं जीवन भर। क्योंकि आज जो 10 से 15 लाख रुपए में दे के नौकरी करेगा वो कल 1 करोड़ रुपए कमाने का प्रयास करेगा। फिर भाड़ में जाए देश और भाड़ में जाए राज्य, भाड़ में जाए जनता, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो वही करेंगे क्योंकि चूंकि उन्होंने स्कैम करके आए। और ये आप सबको अच्छे से पता होना चाहिए कि ये जो हमारे प्रदेश में पिछले कई सालों से ऐसा सिस्टम चल रहा है और उसमें मैं दोनों की ही गलती मानता हूं। स्टूडेंट्स के लिए भी आजीवन बैन कर देना चाहिए, इनको किसी भी एग्जाम के लिए आजीवन बैन हो जाए। और जब तक ये सिस्टम नहीं आएगा तब तक स्कैम करने वालों के हौसले बढ़ते रहेंगे। एक आखिरी सवाल चलते चलते कि सर तो हम क्या कर सकते हैं? एक ही काम कर सकते हैं इनका, पुलिस में कंप्लेन कराओ, पुलिस नहीं गिरफ्तार करती जब तक, और आपको पता है किसका है तो बढ़िया गले तक गड्ढा खनो और गड्ढे में गाड़ दो, बस जीवित रखो उसको, गड्ढे में गाड़ दो ऐसे स्कैम करने वालों को, स्कैम करने वालों को, स्कैम का सपोर्ट करने वालों को। आसपास आपके होटल में तमाम जगहों पर ठहरे होंगे, बांध को इतना कूटो, इतना कूटो, इन ससुरों को इतना कूटो कि इनका पिछवाड़ा सिर्फ लाल नहीं पीला भी पड़ जाए, इतना मार मारना चाहिए। क्योंकि जब तक जनता खुद जब तक जनता खुद अपने आप को इस योग्य नहीं करती है, तब तक आप ये जानिए कि इस प्रकार के स्कैम करने वाले हमारे बच्चों के भविष्य को खत्म करेंगे, करेंगे और आगे भी करते रहेंगे। लेकिन एक बार इनकी, बस एक बार, एक बार इनकी बारात निकल जाए अच्छी खासी जूते मालों के साथ, तो पूरे देश के स्कैम करने वालों का बैंड बज जाए। अभी तक, आज तक छात्रों ने कभी बारात नहीं निकाली स्कैम करने वालों का, क्योंकि जो स्कैम करने वाला होता है उसके पास बहुत रुपया होता है, वो नेता से लेकर मंत्री तक तमाम बहुत सारी जगहों तक चीज़ों को खरीद के रख लेता है, लेकिन जनता को ज़्यादा नहीं खरीदा जा सकता। इसलिए इस बार जो भी मिले, मैं सबसे आगे रहूंगा आपके साथ, जो भी स्कैम करने वाला मिले और करवाने वाला मिले, दोनों तरीके का, मैं एक ही चीज कहता हूं, उसकी जूतों की बारात निकाली जाए और घर घर में उसको जूते से मारा जाए, घर घर में जूते से मारा जाए। उस दिन वो बारात पूरे सोशल मीडिया पर अपलोड किया जाए कि स्कैम करवाने वाले का ये हाल किया जाता है। और उस दिन आप यकीन मानिए कि बहुत सारे स्कैम करने वाले और करवाने वाले दोनों की रूह कांप जाएगी। भाई मैं छुट्टा कहता हूं, क्यों? क्योंकि तय है अगर पेपर लीक हो रहा है, पेपर तमाम इस प्रकार व्यवस्थाएं फैल रही हैं, तो कहीं ना कहीं इसमें संस्था की बहुत बड़ी कमजोरी है। क्योंकि संस्था में क्या इतने विश्वासपात्र लोग नहीं है कि पेपर, आपने आज तक कभी सुना कि यूपीएससी का पेपर लीक हुआ हो? कितना कॉन्फिडेंशियल पेपर कराते हैं, वो भी पेपर पर पेपर, पेपर लेते हैं लोग, वो मतलब ऑफलाइन पेपर लेते हैं, पूरे देश में पेपर होता है और एक ही दिन पेपर होता है और मजाल कि उनका पेपर लीक हो जाए। आखिरकार जब वो सिस्टम के साथ पेपर करवा सकते हैं तो ये क्यों नहीं करवा सकते? इनको क्या तकलीफ होती है, इतना अपने आप को दुरुस्त क्यों नहीं कर पाते? तो एक बड़ा सवाल मैं आपके पास छोड़ के जा रहा हूं, अपने आसपास जरूर ध्यान रखिएगा। ऐसे लोगों का हो सकता है आबकारी के लिए, पटवारी के लिए, किसी न किसी भर्ती के लिए अत्यंत जरूर हो सकते हैं। उसको जाके नज़दीकी थाने में तुरंत सूचना दें। जब तक पुलिस नहीं आती है तब तक ये बहुत बता दूं आपको मैं कि जनता के पास भी पुलिस की पावर होती है। एक एडवोकेट होने के नाते मैं आपको समझा देना चाहता हूं कि कब जनता पुलिस बन सकती है, जब जनता को लगता हो कि यहां पर पुलिस नहीं है और कोई क्राइम ऐसा हो रहा है जो बहुत ज़्यादा संगीन है, कोई क्राइम ऐसा होने वाला है जो बहुत ज़्यादा संगीन है, कोई क्राइम ऐसा हो सकता है जो बहुत संगीन है और इस व्यक्ति के द्वारा बहुत काम हो सकता है, तो उस पुलिस के बराबर भी पावर होती है एक सामान्य व्यक्ति को, उस व्यक्ति को आप अरेस्ट कर सकते हैं। मतलब सामान्य जनता के पास भी पुलिस की पावर होती है। कब आप इसको पढ़िए, सीआरपीसी में पढ़िए कि कब एक जनता किसी को गिरफ्तार कर सकती है, करवा सकती है, तमाम चीजें कर, और आपके पास ये पावर होती है। जहां पुलिस नहीं वहां पर जनता होती है। थैंक यू सो मच. अपना सब लोग ध्यान रखेंगे और अच्छे से तैयारी करिए अपनी, और अपने आंख और कान खुले रखिएगा। मैं फिर से बोल रहा हूं, अपने आंख और कान खुले रखिएगा, क्योंकि स्कैमर आपके आसपास ही है। Please, thank you.